नमस्कार दोस्तों, मैं विकास शर्मा और अपन कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके चलेंगे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए। उसी में सीरीज़ नंबर फर्स्ट है अपनी और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बहुत ज़रूरी हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिएगा कि J S S K launch is started, या तो कि ये लॉन्च कब करी गई, या जननी सुरक्षा योजना कार्यक्रम जो चलाया गया वो कब चलाया गया। तो आप सभी के सामने चार ऑप्शन रखे हुए हैं। I hope आप सभी ने अभी तक गेस कर लिया होगा। तो इसका आंसर जो है वो एक मई 2011 होगा, एक जून 2011 होगा, या एक जुलाई 2011 या जुलाई 2012। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है एक जून 2011। आप सभी जानते हैं, ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिएगा राइट आंसर जो आपके सामने है एक जून 2011। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि the world health day is observe, कि जो वर्ल्ड हेल्थ डे है वो कब ऑब्जर्व किया जाता है या फिर कब सेलिब्रेट किया जाता है। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं कि सेवन्थ अप्रैल, फोर्थ मई, टेन जून या फोर्टीन मई। तो उसका जो राइट आंसर है वो है सेवन्थ अप्रैल और ये राइट आंसर आप सभी के सामने है। देखिएगा कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो वर्ल्ड हेल्थ सेलिब्रेशन किया जाता है वो कब किया जाता है? सेवन्थ अप्रैल को किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है कि हेल्थ मीन्स, मतलब क्या पूछ रहा है दोस्तों यहाँ पे आपसे हेल्थ की डेफिनेशन पूछी जा रही है। तो आप सभी जानते हैं कि हेल्थ क्या होती है। Health is a state of complete physical, mental, social wellbeing होना चाहिए पर्सन, और क्या नहीं होना चाहिए कि not merely any absence of disease, कि उसके अंदर कोई भी ऐसी डिजीज़ नहीं होनी चाहिए जो उसको क्या नहीं कर रही हो, हेल्दी होने से रोकती हो या परफेक्ट फिजिकल फिटनेस नहीं दे रही हो। तो मैंने डेफिनेशन बताई है। अब यहाँ पर अपन देख रहे हैं कि हेल्थ और हेल्थ मीन्स क्या है कि यहाँ पर क्या है ऑप्शन में, फिजिकल वेलबींग है या मेंटल वेलबींग है या सोशल वेलबींग है या ऑल ऑफ the above है। तो जैसा कि मैंने डेफिनेशन में बताया कि क्या होना चाहिए पर्सन, कंप्लीट फिजिकल, मेंटल और सोशल वेलबींग होना चाहिए। तो यहाँ पर आप सभी की समझ में आ गया होगा कि जो राइट आंसर है वो क्या है, ऑल ऑफ द अबव. देखिएगा दोस्तों ये आपके सामने राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि basic unit of society, society की बेसिक यूनिट क्या होती है? इंडिविजुअल होती है, फैमिली होती है, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर होता है या कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर होता है। तो I know I hope कि आप सभी जानते होंगे, या फिर कि एक इंडिविजुअल से कभी सोसाइटी नहीं बनाई जा सकती, तो क्या करना पड़ेगा कि कुछ फैमिलियां मिलकर क्या करती है, सोसाइटी का निर्माण करती है। एक सोसाइटी एक समाज के लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाते हैं, वो कहाँ बनाए जाते हैं दोस्तों, सोसाइटी में। और सोसाइटी का फॉर्मेशन या निर्माण कैसे हो सकता है, फैमिली के द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, फैमिली होगा। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर पाँच, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन कि neonate death is defined as death of a live born neonate. कि नियोनेट की डेथ जो है, जो मृत्यु है, उसको आप किस तरीके से डिफाइन करेंगे। तो देखिएगा मैं आपको बता देता हूँ कि जो नियोनेट है वो नियोनेट होता क्या है, बच्चे के जन्म से लेकर, किसी बेबी का जन्म हुआ है और जन्म से लेकर जो 28 डे की लाइफ होती है वो क्या होती है, नियोनेट की लाइफ होती है। और नियोनेट में भी आपसे दो चीज़ें पूछी जाती है दोस्तों, पहली होती है अर्ली नियोनेट और सेकंड होती है लेट नियोनेट। तो जो अर्ली नियोनेट है वो क्या होती है, जीरो से लेकर एट डेज का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं अर्ली नियोनेट। और लेट नियोनेट क्या होता है, नाइन टू ट्वेंटी एट डेज का जो टाइम होता है उसको क्या बताकर चलते हैं दोस्तों, लेट नियोनेट। तो आपके सामने ऑप्शन है कि in the first twenty eight day after birth, की जन्म के 28 दिन बाद तक अगर कोई मृत्यु हो रही है तो वो क्या है, नियोनेट है। या जन्म के तीन महीने के अंदर कोई डेथ हो रही है तो वो नियोनेट है, या जन्म के छः महीने के अंदर कोई डेथ हो रही है तो वो नियोनेट है, या फिर एक साल के अंदर जो डेथ हो रही है वो नियोनेट है। तो मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है कि नियोनेट क्या होगा, ट्वेंटी एट डे की जो लाइफ होगी उसके ड्यूरिंग या उस पीरियड में अगर किसी बेबी की डेथ होती है तो वो क्या कहलाती है दोस्तों, नियोनेट डेथ कहलाती है। समझ में आया? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए, या आपके सामने राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा कि the new born birth to be register in the in India within, कि इंडिया में न्यू बॉर्न के जन्म पर कितने दिनों के अंदर उसको क्या करवा लेना होता है, रजिस्ट्रेशन करवा लेना होता है। तो आप सभी जानते हैं, और इसका राइट आंसर देखिएगा दोस्तों क्या होगा, सेवन डे होगा, थर्टीन डेज होगा, ट्वेंटी वन डे होगा या फोर्टी फाइव डेज होगा। तो जब आप क्या हुआ है, न्यू बॉर्न का बर्थ हुआ है और उसके रजिस्ट्रेशन के लिए जो टाइमिंग है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड कर रखी है वो है ट्वेंटी एट डेज के अंदर उसका क्या बनवा लेना होता है, बर्थ सर्टिफिकेट बनवा लेना होता है। और अगर आपसे पूछा जाता है बर्थ की जगह डेथ दे दिया जाता है, मतलब डेथ सर्टिफिकेट कब बनवा लेना है आपको, तो कब बनवा लेना है, विद इन सेवन डेज आप बताकर चलें। ठीक है दोस्तों, देखिएगा यह आपका राइट आंसर जो था 21 डेज के अंदर आपको क्या करना है, न्यूबॉर्न बेबी का रजिस्ट्रेशन करवा लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि polio immunisation was introduced in, कि पोलियो का जो इम्यूनाइजेशन है वो कब स्टार्ट किया गया, कब इंट्रोड्यूस किया गया, 1995, 1999 या 2000 या 2001। तो आपका जो राइट आंसर है वो क्या होगा दोस्तों, 1995 होगा। देखिएगा ये आपके सामने राइट आंसर है। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा कि बीसीजी वैक्सीन इज गिवन, जो बीसीजी वैक्सीन है, जो कौन सी वैक्सीन होती है, लाइव वैक्सीन होती है, वो किस रूट से दी जाती है, किस साइट पे दी जाती है, आईएम दी जाती है, इंट्राडर्मल दी जाती है, सबक्यूटेनियस दी जाती है या इंट्रावीनस दी जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या है, इंट्राडर्मल दी जाती है। कहाँ पे दी जाती है दोस्तों, इंट्राडर्मल दी जाती है। इंट्राडर्मल में भी अगर मैं साइट की बात करूं तो साइट कौन सी होगी, लेफ्ट अपर आर्म जो होती है वहाँ पे क्या करा जाता है, बीसीजी का वैक्सीनेशन किया जाता है या वैक्सीन लगाई जाती है। अब आपके सामने क्वेश्चन नेक्स्ट जो आता है वो क्या आता है कि किल्ड वैक्सीन ऑफ पोलियो, कि आप सभी जानते हैं कि पोलियो की लाइव वैक्सीन भी होती है और किल्ड वैक्सीन भी होती है। तो आपसे जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है वो क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि किल्ड वैक्सीन कौन सी है पोलियो की। तो आपके सामने हैं साल्क हैं, सैबीन हैं या बहुत हैं या दोनों हैं। तो यहाँ पे जो किल्ड वैक्सीन है वो कौन सी है, सैबीन है। और अगर यहाँ पे आपसे पूछ लिया जाता कि लाइव वैक्सीन कौन सी है तो क्या बता के चलना था आपको, साल्क बता के चलना था। आप सभी को समझ में आ रहा होगा। देखिएगा मैं आपको इसका राइट आंसर है वो बता देता हूँ, क्या है, सैबीन है। क्या है इसका राइट आंसर दोस्तों, सैबीन है। और साल्क क्या है, किल्ड वैक्सीन है। जो आपके सामने है कि आप लाइव और किल्ड वैक्सीन को कैसे याद करें कि कौन सी लाइव हैं और कौन सी किल्ड है। उसकी एक सिंपल सी ट्रिक है, जो लाइव वैक्सीन है उसको लिख लेना। मैं आपको नेक्स्ट क्लास में एक ट्रिक दे दूंगा, वो बहुत सिंपल सी ट्रिक होगी। मैं बता देता हूँ फिर भी थोड़ा सा कि आपको याद करने के लिए क्या याद करना है, बॉयज़ लव द क्राइम. कहने का मतलब क्या हुआ कि बी मतलब क्या हो जाएगा, बीसीजी वैक्सीन, ओ मतलब क्या हो जाएगा, ऑरल पोलियो वैक्सीन। कौन सी वैक्सीन है भैया यहाँ पे, लाइव वैक्सीन है। कौन सी वैक्सीन है, लाइव वैक्सीन है, ठीक है। जो कौन सी थी, साल्क होती है लाइव वैक्सीन। समझ में आ रही है बात। नेक्स्ट है बॉय, बी ओ तक हो गया। वाई क्या है, येलो फीवर। वाई क्या है दोस्तों, येलो फीवर। लव क्या है, मतलब लाइव वैक्सीन जो है आपके सामने। द, द मतलब क्या हो जाएगा, टाइफाइड फीवर हो जाएगा। फिर आता है सी, सी मतलब क्या हो जाएगा, कॉलेरा हो जाएगा। आर मतलब क्या हो जाएगा, रेबीज हो जाएगा। आई मतलब क्या हो जाएगा, इन्फ्लुएंजा लाइव वैक्सीन हो जाएगी। एम मतलब क्या हो जाएगा, मीजल्स हो जाएगा। और ई मतलब क्या हो जाएगा, एंडेमिक वैक्सीन हो जाएगी। नेक्स्ट देखिएगा, किल्ड वैक्सीन को याद करने की जो ट्रिक है वो है क्या है, परी दहली में चोर थी। तो देखिएगा पी मतलब क्या कह रहा है, कि हेपेटाइटिस क्या है, पी मतलब क्या हो जाएगा, आईपीवी, क्या हो जाएगा, IPV, oral sorry IPV. A मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे, हेपेटाइटिस ए हो जाएगा। आर मतलब क्या हो जाएगा, रूबेला हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, रूबेला हो जाएगा। आई मतलब क्या हो जाएगा, इन्फ्लुएंजा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इन्फ्लुएंजा हो जाएगा। और चौर मतलब क्या हो जाएगा, कॉलेरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, कॉलेरा हो जाएगा। समझ में आई क्या बात? ये सिंपल सी ट्रिक है। नेक्स्ट क्लास में बोर्ड पे एक्सप्लेनेशन करके बता दिया जाएगा इम्यूनाइजेशन का जो वीडियो आएगा उसमें, तो आप सभी को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे और याद कर पाएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कम्युनिटी पर्पज से। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि test use to identify the immunity status against diphtheria. Diphtheria है उसके लिए, उसकी इम्यूनिटी को टेस्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट लिया जाता है काम में, तो बताइएगा। सिक टेस्ट लेते हैं, विडाल टेस्ट लेते हैं, या फिर मॉन्टेक्स टेस्ट लेते हैं, या एलन टेस्ट लेते हैं। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, सिक टेस्ट लेते हैं। क्या लेते हैं सिक्स टेस्ट में कि डिप्थीरिया की जो इम्यूनिटी है उसको क्या करा जाता है, चेक किया जाता है। और ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये टेस्ट कब डेवलप किया गया, तो आप इसका आंसर देकर चलिएगा 1993 में चेक किया गया। डिप्थीरिया क्या है, डिप्थीरिया जो वैक्सीन है डिप्थीरिया की वो कौन सी वैक्सीन है, टॉक्सोइड वैक्सीन है। तो कौन सी वैक्सीन है, टॉक्सोइड वैक्सीन है। और कौन से रूट से दी जाती है, आपसे पूछ लिया जाता है कि डिप्थीरिया की वैक्सीन, तो बताकर चलिएगा कि इंट्राडर्मल रूट काम में लिया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो तो होगा सिक टेस्ट। आगे के जो ऑप्शंस हैं उनके बारे में भी अपन डिस्कशन कर लेते हैं कि जो विडाल टेस्ट है वो कहाँ काम में लिया जाता है। तो विडाल टेस्ट क्या है, एक सीरोलॉजिकल टेस्ट है जो कि एंट्रिक फीवर, एंट्रिक फीवर जो होता है, डेंगू फीवर जो होता है, उसके कंफर्मेशन के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, विडाल टेस्ट किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है मॉन्टेक्स टेस्ट। आप, I hope आप सभी जानते होंगे कि ये क्या है, एक ट्यूबरकुलाइन सेंसिटिविटी टेस्ट है जो किसको कंफर्म करने के लिए काम में लिया जाता है, ट्यूबरक्लोसिस को कंफर्म करने के काम में लिया जाता है। और नेक्स्ट जो टेस्ट आपके सामने वो है एलन टेस्ट। और एलन जो टेस्ट हैं ये कब, ये हैं एक फर्स्ट लाइन स्टैंडर्ड टेस्ट है जो क्या करते हैं, जब आर्टरी की जो ब्लड सप्लाई है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है तो जो बायोग्राफ्ट किया जाता है आर्टरी में, एंजियोग्राफी करी जाती है, बायोग्राफ्टिंग जिसको बोलते हैं, तो उसके कौन सा टेस्ट काम में लेते हैं, एलन टेस्ट काम में लेकर चलते हैं। तो मैंने आपको बता दिया था कि इसका राइट आंसर क्या होगा, सिक टेस्ट होगा। देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो कॉप्लिक साइन है वो कहाँ देखे जाते हैं, कहाँ पे देखे जाते हैं। तो कॉप्लिक साइन रूबेला में देखा जाएगा, मीजल्स में देखा जाएगा, चिकनगुनिया में देखा जाएगा या चिकन पॉक्स में देखा जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे इसका राइट आंसर जो है वो है क्या, मीजल्स। क्या है, मीजल्स। अब देखिएगा अपन इनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं कि जो रूबेला है, रूबेला क्या है, रूबेला का जो दूसरा नाम है वो क्या है, जर्मन मीजल्स है। क्या नाम है दोस्तों, जर्मन मीजल्स है। और जो रूबेला इन्फेक्शन है वो किसके द्वारा स्प्रेड होता है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा क्या होता है, स्प्रेड होता है। क्या होता है दोस्तों, स्प्रेड होता है। और इसका जो अर्ली सिम्टम्स है वो क्या देखने को मिलेगा आपको, माइल्ड फीवर देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है दोस्तों, माइल्ड फीवर देखने को मिलता है। समझ में आ रही है बात। नेक्स्ट, और नेक्स्ट आप देखिएगा चलिएगा कि क्या होगा, चिकनगुनिया है। क्या है, चिकनगुनिया है, जो कि क्या होता है, मोस्ट जो साइन आपको यहाँ पे देखने का मिलेगा चिकनगुनिया में वो क्या होगा, इन्फेक्शन होगा। और इन्फेक्शन की वजह से जो है क्या होगा, जॉइंट पेन मोस्टली देखा जाता है किसमें, चिकनगुनिया में। और नेक्स्ट जो आता है आपके सामने वो क्या है, चिकन, चिकनगुनिया आपने देख लिया। एक ही क्वेश्चन आपके सामने आता है क्या, चिकन पॉक्स, कि चिकन पॉक्स का अर्लीस्ट साइन कौन सा होता है, तो आप यहाँ पर बताकर चलिएगा कि क्या होता है, इचिंग होता है या फिर क्या हो जाता है, स्किन पे रैशेज बन जाते हैं। तो मैंने बताया क्या है, कॉप्लिक, और कॉप्लिक स्पॉट किसमें देखने को मिलेगा दोस्तों, मीजल्स में देखने को मिलेगा। अरे समझ में आ रही है क्या बात नहीं, बताइएगा मेरे को, आंसर जरूर दीजिएगा दोस्तों। और I hope आप सब समझ पाएँ, इसके लिए मुझे संतुष्टि भरा जवाब भी दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि expose to noise above cause permanent loss of hearing, कि कौन सी ऐसी नॉइज है, कौन सा ऐसा शोर शराबा है जिसके ऊपर जाने के बाद में पर्सन जो है क्या हो सकता है, परमानेंट लॉस हो सकता है। किसका, हियरिंग का। किसका लॉस हो सकता है दोस्तों, हियरिंग का लॉस हो सकता है। तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है कि 85 डेसिबल, 90 डेसिबल, 100 डेसिबल और 160 डेसिबल। तो जो इसका राइट आंसर है दोस्तों वो कितना है कि 100 डेसिबल से ऊपर अगर आपके, आप क्या कर रहे हैं, हियरिंग कर रहे हैं, सुन रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्तों, परमानेंट हियरिंग लॉस हो जाएगा। जो नॉर्मल टॉक करते हैं अपन, जो नॉर्मल बातचीत होती है वो 60 टू 70 डेसिबल होती है, मैक्सिमम 80 डेसिबल भी अपन बताकर चलते हैं दोस्तों। देखिएगा, और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके CHO बेसिस के लिए और CHO के लिए। तो क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है समझिएगा कि leading cause of blindness in India, कि इंडिया के अंदर लीडिंग कॉज, लीडिंग कॉज का मतलब होता है कि मेन कॉज क्या है ब्लाइंडनेस का, कैटारेक्ट है, ग्लूकोमा है, या फिर ट्रेकोमा है, या विटामिन ए है। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, कैटारेक्ट है।
अब देखिएगा कैटारेक्ट होता क्या है, आप समझिएगा यहाँ पे, आप इसका राइट आंसर देख लीजिएगा पहले, कैटारेक्ट है। और एक बार अपन एक एक ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहला क्या है, कैटारेक्ट। कैटारेक्ट में क्या होता है, देखो अगर मैं कैटारेक्ट को हिंदी में बोलूं तो ये एक ऐसी डिजीज है जो क्या होती है, मोतियाबिंद है। क्या बोलते हैं इसको, मोतियाबिंद है। और इसके अंदर क्या हो जाता है, पर्सन को ब्लर विजन हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों, ब्लर विजन हो जाता है। क्यों हो जाता है, क्योंकि आपका जो लेंस है वो क्या हो जाता है, क्लाउडिंग हो जाता है। जो नॉर्मल लेंस होता है उस पर क्या हो जाती है, क्लाउडिंग हो जाती है। उसकी वजह से मतलब आपने देखा होगा एक डॉट टाइप का जो अपना लेंस उसमें दिखने लग दिखता है वाइट वाइट कलर का, वो क्या होता है, मोतियाबिंद होता है दोस्तों। नेक्स्ट ऑप्शन जो आपके सामने क्या है, ग्लूकोमा। और ग्लूकोमा क्या है कि एक डिजीज है, किसकी, आई की डिजीज है, जो कि मोस्ट कॉमन डिजीज है। क्या है दोस्तों, मोस्ट कॉमन डिजीज है। अब ये होता क्या है ग्लूकोमा, तो आप देखिएगा कि ये क्या कर सकता है, ब्लाइंडनेस कोज कर सकता है। क्या कर सकता है दोस्तों, ब्लाइंडनेस कोज कर सकता है। ग्लूकोमा होने का रीजन जो होता है क्या होता है, इंट्रा ओक्यूलर जो प्रेशर होता है आई का, क्या होता है, इंट्रा ओक्यूलर जो प्रेशर होता है, है ना, क्या होता है, इंट्रा ओक्यूलर जो प्रेशर होता है वो नॉर्मल कितना होता है, तो नॉर्मल की मैं बात करके चलूं तो 15 टू 21 mm ऑफ एच जी बताकर चलते हैं। कितना होता है दोस्तों, 15 टू 15 से लेकर 21 mm ऑफ एच जी है तो नॉर्मल है इंट्राओकुलर प्रेशर। अगर मोर देन 21 हो गया, अगर 21 से ज़्यादा हो गया तो जो नर्व हैं जो कनेक्टिंग है आई से, जो किसको कनेक्ट कर रही है, ब्रेन को, तो वो नर्व जो हैं उस पर क्या हो जाएगा, इंट्राओकुलर प्रेशर क्या हो जाएगा दोस्तों, इंक्रीज हो जाएगा। और जब इंट्राओकुलर प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा तो नर्व डैमेज होने के चांसेज होंगे, और जब नर्व डैमेज हो जाएगी तो आपका जो विजन है वो क्या हो जाएगा, अफेक्टेड हो जाएगा। तो उसकी वजह से जो प्रश्न है उसमें क्या देखने को मिलेगा दोस्तों, ब्लाइंडनेस देखने को मिलेगा। क्या मिलने का दोस्तों, ब्लाइंडनेस देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कंडीशन है और नेक्स्ट क्या है, ट्रेकोमा है। नेक्स्ट क्या है, ट्रेकोमा है। अब देखिएगा ट्रेकोमा क्या होता है। ट्रेकोमा एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो भी क्या करता है दोस्तों, बहुत आईज को अफेक्ट करता है। और विटामिन ए है, डिफिशियंसी है, जो क्या होती है, विटामिन ए की डिफिशियंसी से भी क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, जिसको रतौंधी नाम से जाना जाता है कि पर्सन रात में तो देख सकता है लेकिन सॉरी शाम जैसे ही होती है उसके बाद में पर्सन को दिखना क्या हो जाता है दोस्तों, बंद हो जाता है। और अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि most common cancer affecting in India females, कि फीमेल्स के अंदर मोस्ट कॉमन कैंसर कौन सा देखा गया है इंडिया के अंदर, cervical cancer, ovarian cancer, breast cancer या कॉलोनी कैंसर। तो आपका जो यहाँ पर राइट आंसर जाता है दोस्तों वो जाता है ब्रेस्ट कैंसर। ये बात है इंडिया की, किसकी बात है, इंडिया की। और अगर देखिएगा मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको फिर बता देता हूं, अगर आपसे पूछा जाता है वर्ल्ड में, अगर आपसे पूछा जाता है वर्ल्ड में तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, सर्वाइकल कैंसर होगा। समझिएगा most common cancer among women world wide, कि वर्ल्ड वाइड की जो हैं अगर पूरे संसार में देखा जाए तो कौन सा कैंसर कॉमन है फीमेल्स के अंदर? लंग कैंसर है, सर्वाइकल कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर है या गैस्ट्रिक कैंसर है। तो कौन सा कैंसर बताकर चलिएगा आप? सर्वाइकल कैंसर आप बताकर चलिएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज का जो है अपना BMI, body mass index for normal weight, कि बॉडी मास इंडेक्स के लिए क्या है, नॉर्मल वेट कितना होता है, तो आप बताकर चलिएगा। यहाँ पे जो आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं और I hope आप सभी ने अभी तक गेस कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है 80.5 टू 24.99। कहने का मतलब मैं सिंपल सी भाषा में बोल दूं तो 19 टू 25 अगर किसी की बीएमआई आ रही है तो उसका जो बॉडी मास इंडेक्स है, जो वेट है बॉडी मास इंडेक्स, वो क्या है, नॉर्मल है। अगर किसी पर्सन का वेट 18 से कम आ रहा है, क्या आ रही है बीएमआई जो है वो क्या आ रही है, 18 से कम आ रही है, तो वो पर्सन क्या है, माल न्यूट्रिशन है, कुपोषण का शिकार है। और अगर किसी पर्सन की बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स 25 से ऊपर आ रहे हैं तो आप उसका जो क्या बताकर चलेंगे उसको, उस पर्सन को क्या है, ओबेसिटी है। तो आप इसका भी राइट आंसर यहाँ पे देख लीजिएगा। जैसा कि मैंने बताया कि नॉर्मल कितना बताकर चलते हैं दोस्तों, उन्नीस से लेकर 25 होता है, तो यहाँ पे क्या है 18.5 से लेकर 24.99 तक है। और ये अपना लास्ट क्वेश्चन था आज का। नेक्स्ट क्लास में दोस्तों मिलेंगे फिर ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। और आप सभी को मेरी तरफ से आने वाले जो CHO का पेपर है उसके लिए शुभकामनाएं, best of luck, thank you.